हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे दो ऐसे शानदार स्टॉक के बारे में जो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में काफ़ी बड़े लेवल पर काम कर रहे हैं। एंड दोस्तों, कंपनी स्मॉल कैप के है, यानी जो ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी है वो काफ़ी बड़ी है। और एक कंपनी में तो खुद जो उनके प्रमोटर है यानी कि मालिक, वही शेयर्स यहाँ पर खरीद रहे हैं। और दोस्तों दोनों भी शेयर अंडर यहाँ पर आपको मिलेंगे टू हंड्रेड रुपीज़। मीन्स आपके लिए ऐसा नहीं कि बहुत महंगे शेयर है, और ख़ास कर कर इनके अंदर बिजनेस की बहुत बड़ी स्ट्रेंथ भी है। तो आप सभी के लिए दोस्तों खास जो डिमांड थी निवेशक की कि सर इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर लार्ज कैप कंपनीज खरीदना हमारे लिए उतना इजी नहीं है, क्योंकि देखिए लार्ज कैप में अगर आप बढ़िया स्टॉक ढूंढेंगे तो आपको एल टी कंपनी मिलेगी, मीन्स लार्सन एंड टुब्रो। इसका शेयर कोई यहाँ पर सस्ता नहीं है दोस्तों, बहुत ही बड़े वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहा है स्टॉक। और हमें जो अपॉर्चुनिटी है छोटे कंपनीज में देखनी चाहिए। देखिए रिस्क तो रहता है बट रिवॉर्ड भी वैसे ही रहते हैं। तो आज यहाँ पर हम दो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज को डिस्कस करेंगे जिनसे रिलेटेड आप फर्दर स्टडी कर कर अपने डिसीजन लेने की कोशिश कर सकते हैं। अभी यहाँ पर हम कंपनी के पूरे डिटेल्स आपके आगे यहाँ पर रखने वाले हैं। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट स्टॉक के बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे जिसका नाम है मैन इंफ्रा कंस्ट्रक्शन लिमिटेड। इस कंपनी में अगर यहाँ पर आप नोटिस करेंगे तो ये मार्च 2024 के जो शेयर होल्डिंग पैटर्न को और आप दिसंबर 2023 के शेयर होल्डिंग पैटर्न को कंपेयर करेंगे तो इसमें कुछ आपको नोटिस करने को मिलेगा कि यहाँ पर जो प्रमोटर है पिछले कुछ हम जैसे कि चार क्वार्टर से भी अंडरस्टैंडिंग करें, जो आप यहाँ पर एक बहुत छोटी बात है बट समझ में आनी चाहिए निवेशक को कि जून 2023 में 67.12 स्टेक था, फिर वो सितंबर में 67.15 हो गया, फिर दिसंबर 2023 में ही 67.19 हो गया और दोस्तों वही स्टेक बढ़कर अभी फ़िलहाल मार्च 2024 में 67.31 हुआ और ये लगातार बढ़ रहा है। और ये कौन बढ़ा रहा है स्टेक, तो वो कंपनी के मालिक है। और एफ I S की बात करें तो एफ I S ने भी दोस्तों अभी इंटरेस्ट दिखाना स्टार्ट किया, अच्छा खासा उनके पास साढ़े तीन परसेंट का स्टेक है और डी I S के पास भी दो परसेंट के ऊपर का स्टेक आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। एंड पब्लिक होल्डिंग में आपको सत्ताईस परसेंट पब्लिक के पास और उसमें भी कुछ बड़े निवेशक हैं जिनके पास आपको ये शेयर्स देखने को मिलेंगे। और कंपनी का जो बिजनेस है वो काफ़ी अच्छा है। मैन इंफ्रा कंस्ट्रक्शन लिमिटेड है जिसे एम आई सी एल नाम से जाना जाता है। ये कंपनी इंजीनियरिंग और कंस्ट्रक्शन सेक्टर में बड़े लेवल पर काम करती है।
Residential, commercial, industrial and road construction segment में बड़ा वेटेज आपको देखने को मिलेगा। और दोस्तों इसके जो कंस्ट्रक्शन हम देख रहे हैं उसके अंदर कंपनी का खास कर कर जो रेवेन्यू आता है या हम कहेंगे जो कंपनी को काम मिलते हैं उसमें आपको सबसे ज़्यादा जो कॉन्ट्रैक्ट है वो गवर्नमेंट देखने को मिलेंगे और बाकी के residential and commercial infrastructure and government contract में ही कंपनी को जो ऑर्डर मिलते हैं उसमें 83 परसेंट आते हैं, रेसिडेंटल एंड कमर्शियल में 17 परसेंट। ये तो कंपनी के अंदर के कुछ डिटेल्स मैंने आपके सामने रखे। बहुत अलग अलग एरिया पर इनके दोस्तों वर्क चल रहे हैं और ख़ास कर कर इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्होंने बहुत बड़ा अच्छा काम किया है। एंड रेसिडेंटल वर्क्स में आप देखेंगे तो आपको ये भी पढ़ने को मिलेगा कि जो अलग अलग सिटीज़ बनते हैं या बड़े बड़े कंस्ट्रक्शन अपार्टमेंट वगैरह होते हैं वो ये बनाकर बेचते हैं। आप यहाँ पर या उनके लिए दूसरे कंपनियों के लिए भी काम करते हैं। और लेटेस्ट कुछ मैं न्यूज़ भी आपके सामने रखना चाहता हूँ कंपनी से रिलेटेड की, जो सामने आए हैं, एक दिन पहले की न्यूज़ है। द प्रेस रिलीज टाइटल क्या है देखिए दोस्तों, जो Man Infra Construction Limited group acquire another ultra luxurious residential projects in the Mumbai premium location at Bandra. तो ये चीज़ें देखिए, ये कोई छुपी नहीं है आपसे बातें, आप ज़रूर कंपनी को यहाँ पर स्टडी कर सकते हो। ये तो यहाँ पर हमने आपके आगे डिटेल्स रखे। अब दोस्तों ऑफिशियली जो कंपनी के रिजल्ट होते हैं उसको देखना चाहिए। तो वैसे तो कंपनी के रिजल्ट अभी धीरे धीरे पटरी पर आ रहे हैं और कंपनी अपने आप को इम्प्रूव कर रही है। देखिए ऐसे जो इंफ्रा के कंपनीज है इनको समय देना पड़ता है और समय आप दे सके तो ही इस कंपनी को आपने रडार पर रखना चाहिए। सेल्स तो देखिए पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में इस क्वार्टर में बढ़ चुका है और दोस्तों प्रॉफिट ठीक ठाक तरीके से अभी ग्रो कर रहा है। अब अगर हम स्टॉक से रिलेटेड डिस्कस करें तो मैन इंफ्रा कंस्ट्रक्शन लिमिटेड का जो शेयर है वो 200 के ही यहाँ पर करीब ट्रेड कर रहा है। आज एक बड़ी तेज़ी देखने को मिली। और दोस्तों पिछले जैसे कि हम इसके एक साल के रिटर्न देखें तो 90 परसेंट के रिटर्न है और पिछले पाँच सालों में दोस्तों इसने गजब का यहाँ पर स्ट्रेंथ वाला पॉइंट दिखाया है। और सबसे अच्छी बात क्या है कि ये जो कंपनी का शेयर है इसका रिटर्न ऑन इक्विटी और इसका वैल्यूएशन, इसमें बहुत ज़्यादा दोस्तों आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलता है। बोले तो इसमें वैल्यूएशन अट्रैक्टिव है, 7500 यहाँ पर करोड़ का इसका मार्केट कैप है। पी रेशियो देखिए महंगा नहीं है 25 का, और उससे ज़्यादा रिटर्न ऑन इक्विटी और return on capital employed both things are supreme level के आपको नजर आएंगे। ये हो गए दोस्तों यहाँ पर। यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट कंपनी है पटेल इंजीनियरिंग और इस कंपनी का भी परफॉर्मेंस सुप्रीम है। डैम, ब्रिज, टनल, रोड और अलग-अलग इंडस्ट्रियल कंस्ट्रक्शन और हेवी जो सिविल इंजीनियरिंग वर्क्स होते हैं, जैसे कि hydro irrigation, water supply, urban infrastructure, transport से रिलेटेड ऐसे बड़े वर्क ये कंपनी करती है। एंड दोस्तों कंपनी को बहुत ज़्यादा साल हुए, इसने बहुत अच्छा समय मार्केट को दिया है। पटेल इंजीनियरिंग 1949 में इस्टेब्लिश हुई है, फाउंडेड हुई है और कंपनी भी यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट कैप से यहाँ पर 5628 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। एंड पी रेशियो से ये भी स्टॉक कोई ज़्यादा महंगा नहीं है। तो ऐसे स्टॉक देखिए समय लेते हैं बट आउटपुट कमा कर देने की स्ट्रेंथ इनके अंदर नज़र आती है। और दोस्तों कुछ चीज़ें पटेल इंजीनियरिंग में अभी सामने देखने को मिली है कि इसके जो ग्रुप है, जो यानी कि प्रमोटर जो है, उनका स्टेक कम हुआ। कितना? 29 से सॉरी 39 से यहाँ पर 36 हो गया, यानी तीन परसेंट स्टेक कम हुआ। बट इसमें कमाल देखिए, एफ I S ने सीधा स्टेक बढ़ा दिया, तीन परसेंट से दोस्तों आठ परसेंट स्टेक किया। अभी मुझे बताइए पाँच पाँच परसेंट का एफ I S stake खरीद रहे हैं तो उनको पैसे ज़्यादा हुए क्या? बिल्कुल नहीं। आप बात यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग कीजिए कि D I S, D I S के पास कितना था? फोर परसेंट, उसके बाद में अभी कितना हो गया? सिक्स परसेंट, यहाँ पर दो और एफ I S का पाँच यानी कि सात परसेंट। तो देख लीजिए जो यहाँ पर पब्लिक का स्टेक था कितना? फोर्टी सेवन, उन्होंने बेच दिया और यहाँ पर एफ I S ने डी I S ने माल उठा लिया। और दोस्तों इंडिया के सक्सेसफुल इन्वेस्टर विजय केडिया जी, उनके पास भी अभी भी फिलहाल स्टेक अच्छा खासा है। तो आप यहाँ पर पटेल इंजीनियरिंग इस शेयर को स्टडी कर सकते हैं। आज एक बड़ी तेज़ी इस स्टॉक में देखने को मिली है पाँच छः परसेंट की और पिछले पाँच दिनों में बारह परसेंट। एंड दोस्तों एक साल के अंदर इसने एक सौ छब्बीस परसेंट का रिटर्न कमा कर दिया। बहुत अच्छी स्ट्रेंथ है, पाँच सालों में बहुत अच्छा ग्रो इसने किया। देखिए अभी तो स्टॉक बहुत ही समय से काम कर रही है कंपनी, बट इसके लिए जो सुनहरा मौका हम कहेंगे तो इस गवर्नमेंट के अंडर हमें देखने को मिला है। और सबसे स्ट्रेंथ वाली बात मैं आपको शेयर करता हूं, जो स्टडी करेंगे उनको समझ में आएगा कि कंपनी के दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट जो देखेंगे इस बार के, तो कंपनी का सेल्स देखिए एक हज़ार एक सौ, सॉरी, एक हज़ार इकसठ करोड़ से बढ़कर एक हज़ार तीन सौ तिरचालीस करोड़ हो गया, यानी कंपनी के पास स्ट्रेंथ कितनी देख सकते हैं। एंड प्रॉफिट देखिए उनसत्तर करोड़ से डायरेक्ट 140 करोड़ का प्रॉफिट होना क्वार्टरली बेसिस पर नॉट अ जोक, बड़ी बात है। इंफ्रा कंपनी में बहुत अच्छी स्ट्रेंथ है। और आप देख ही सकते हैं कि खास कर कर अगर हम ईयरली बेसिस की बात करें तो वहाँ पर भी कंपनी ने अपने आप को एक मेंटेन किया है, ऐसा हम कह सकते हैं। एंड प्रॉफिट भी लॉस में से कंपनी प्रॉफिट में आ रही है बोले तो कंपनी में यहाँ पर ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी काफ़ी ज़्यादा है। हाँ, इसके अंदर थोड़े यहाँ पर रिस्क फैक्टर भी है कि इसके शेयर गिरवी ज़्यादा रखे हैं, ये एक बात आपको बताना मैं भूल गया था, इसलिए यहाँ पर बता दे रहा हूँ। थैंक यू सो मच दोस्तों।